तो दोस्तों हम लोग इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी के बारे में। इस यूनिवर्सिटी में M.Phil Ph.D Admission form आया है, ठीक है। इस यूनिवर्सिटी का रैंक बहुत ही बढ़िया है, न्याय के थ्रू यहाँ पर देख सकते हैं A grade plus A plus जो है ग्रेड इसको मिला है इस यूनिवर्सिटी को। और यूनिवर्सिटी, ये जो यूनिवर्सिटी है महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी हरियाणा में एक नंबर है, ठीक है। रैंक है इसका एक नंबर हरियाणा स्टेट में, और ऑल ओवर इंडिया में 76 रैंक है out of 100 university of the top university of India. तो ये आप देख सकते हैं इसका जो है रेपुटेशन बहुत ही बढ़िया है, रिसर्च वर्क अच्छा होता है, ठीक है। आप फॉर्म डाल सकते हैं इजीली। तो चलिए देखते हैं कब फॉर्म लास्ट डेट है, कब होगा, बाकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एग्जाम डेट कौन है, सब कुछ अभी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग देखेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स। तो फॉर्म शुरू हुआ है फिल करना तेईस तारीख नवंबर में, देख पा रहे हैं यहाँ पर तेईस ग्यारह दो हज़ार बीस, और लास्ट डेट है यहाँ पर चौदह बारह ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है। और मेरिट लिस्ट आएगा आठ तारीख जनवरी में, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस में आठ तारीख तारीख आ जाएगा जनवरी में। तो यहाँ पर देख सकते हैं schedule for entrance test, entrance test कब होगा, ठीक है, यहाँ पर शेड्यूल दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ज्योग्राफी का, इंग्लिश का, इकोनॉमिक्स का, होटल मैनेजमेंट का छब्बीस बारह दो हज़ार बीस में होगा, ग्यारह साढ़े ग्यारह से पौने एक तक। तो बाकी सब्जेक्ट अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं बाकी सब्जेक्ट का। अब दोस्तों बात करते हैं एलिजिबिलिटी एंड प्रोसीजर क्राइटेरिया। तो यहाँ पर देख सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, अगर आपका मास्टर डिग्री में 55% मार्क्स है, अगर पीजी में 55% मार्क्स है तो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, आप एलिजिबल है फॉर्म फिल करने के लिए। और आपको 5% रिलैक्सेशन दिया जाएगा 55 से 50 तक, ठीक है, यहाँ पर 50% तक अगर आप हरियाणा स्टेट से बिलोंग करते हैं और S T S C and different able, यहाँ पर अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं तो आपको फिर 5% रिलैक्सेशन मिलेगा। तो अब बात करते हैं एडमिशन प्रोसीजर का। आपका जो एडमिशन टेस्ट होगा वो आपका अकॉर्डिंग टू UGC NET का जो सिलेबस है, ठीक है, UGC NET का सिलेबस की अनुसार ही होगा। यहाँ पर देख सकते हैं the syllabus of the entrance test shall be prescribed for NET by UGC, CSIR and ICAR ETC, ठीक है।
तो UGC NET की सिलेबस के अनुसार होगा और 100 मार्क्स रहेगा, आपको 50% मार्क्स चाहिए, ठीक है, क्वालिफाई करने के लिए। और अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका 50 से 47.5% चाहिए। और यहाँ इस एग्जाम में, ठीक है, एंट्रेंस टेस्ट में नेगेटिव मार्क्स नहीं है। और अगर आपने UGC, CSIR, JRF NET qualify कर रखे हैं तो आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा, यानी रिलैक्सेशन मतलब एग्जाम्प्टेड है, आप एग्जाम आपको देना नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट इंटरव्यू आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अब देखते हैं कि मेरिट लिस्ट कैसे बनेगा। तो मेरिट लिस्ट के लिए वेटेज दिए गए हैं परसेंटेज ऑफ मार्क्स की, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं मास्टर डिग्री के लिए 20% मार्क्स दिया गया है, बैचलर्स ऑनर्स सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर दिया गया है 15 मार्क्स, और सिर्फ अपने बैचलर्स के पास कोर्स में तो यहाँ पर देख सकते हैं 10 मार्क्स दिया गया है वेटेज, और 40 मार्क्स दिया गया है एंट्रेंस टेस्ट के ऊपर, और 35 मार्क्स जो है 35 मार्क्स दिया जाएगा those candidates को जो JRFI qualified किया रखा है, और जो 30 मार्क्स दिया जाएगा उसको जो NET SET S L T, NET S L T, यहाँ पर S L E T Haryana state के ऊपर जो किया है क्वालिफाई उनके। और JRF के लिए भी 30% मार्क्स दिया जाएगा, 30 मार्क्स अगर वो स्कॉलरशिप नहीं ले रहा है तो। और अगर आपने महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी से, ठीक है, क्वालिफाइड किए हैं, पास करके रखे हैं अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट यानी B A M A, B S C M S C, ठीक है, तो आपको 5 मार्क्स मिलेगा टोटल ढाई ढाई करके, यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये रहा वेटेज ऑफ द मार्क्स। और एक यहाँ पर है, अगर आपने सिक्स मंथ्स का कोई प्रोजेक्ट फेलो किए करके रखे हैं, रिसर्च प्रोजेक्ट, ठीक है, तो आपको ढाई मार्क इधर मिलेगा। दोस्तों अब बात करते हैं नंबर ऑफ सीट्स, कितने सीट्स से। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर टोटल जो है, यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके दिखाता हूँ आपको, टोटल 38, यहाँ पर 38 सब्जेक्ट है, यानी 38 डिपार्टमेंट है, यहाँ पर डिपार्टमेंट लिखा हुआ है तो यानी इसको सब्जेक्ट भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर M.Phil प्रोग्राम के लिए है सीट, ये जो लिस्ट है नीचे, ये जो रो है ये M.Phil के लिए है, और ये जो रो है PhD प्रोग्राम के लिए, और ये कैटेगरी है, ठीक है, कौन सी कैटेगरी का कितना कितना सीट है यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये जो है बायोकेमिस्ट्री के लिए देख सकते हैं, PhD के लिए 5 है, M.Phil प्रोग्राम के लिए कोई भी सीट नहीं है। और यहाँ पर देख सकते हैं एसटी और सॉरी कैटेगरी वाइज देख सकते हैं, तीन जो सीट है अनरिजर्व के लिए है और एक सीट है एससी के लिए। तो इसी तरीके से आप पूरा देख सकते हैं लिस्ट। मैं यहाँ पर सब कुछ नहीं नहीं दिखा पाऊँगा, नहीं बोल पाऊँगा, लेकिन मैं अपना सब्जेक्ट जो है ज्योग्राफी को बता देता हूँ। तो यहाँ पर ज्योग्राफी जो है टोटल सीट दस है यहाँ पर एमफिल में, ठीक है। पीएचडी के लिए कोई भी सीट नहीं है और यहाँ पर तीन सीट कैटेगरी के लिए दिया गया है, ठीक है। और बाकी सब्जेक्ट भी आप पॉज करके देख सकते हैं। सीट बहुत अच्छा है, अगर आप फील कर सकते हैं, कर करना चाहते हैं तो कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही बढ़िया यूनिवर्सिटी है। ए ग्रेड, ए प्लस ग्रेड दिया गया है नैक के द्वारा। अब दिखाएंगे आपको कि कैसे आप एडमिशन जो है एप्लीकेशन फॉर्म डाल सकते हैं। अब लेके चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट में। अब दोस्तों आपको लेके आया हूँ महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट में। तो यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो फॉर्म फिल कर पाएंगे। तो यहाँ पर लिखा है अप्लाई फॉर एडमिशन 2021, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको लेके जाएगा जहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो यहाँ नीचे आप स्क्रॉल करके तो यहाँ पर देख सकते हैं M.Phil Ph.D Admission 2020, यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको लेके चलेगा अब डैशबोर्ड में। यहाँ पर देख सकते हैं, तो यहाँ पर क्लिक करके click here to apply click करके आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो मैं इसका जो लिंक है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से क्लिक करके जो है आप डायरेक्टली यहाँ पर आ सकते हैं, इस पेज में आके आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मैं इस, इसी तरीके से वीडियो लाता रहता हूं, तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।